आप दिख रहे हैं मगरा नीवसादस्तान खबरेश सबस्टी जोरो सोरिच उत्र भारत में जारी है सर्थी का सितम दिल्ली में चाट धिग्री तक गिश सकता है बारा धन्ट के टिटरंच से पहाल उत्र भारत के कायराजों में रव्ववार की सुभे घने कोरे के साथ रव palabra की सुभे होई Wai Razaarie तिल्ली में सुबे यहाँ पर कोरा की वज़े से यहाँ पर विजिबल्टी कम हो गए जिसके कारान लोगों को आने जाने में कापी तीखत का सामना करना पड़ा वही मौस्व विभाग ने अपने ताजा प्रेट में का है कि दिली अंसियार में अगले दो दिन हाड कपा देने वारी धंट पढ़ने वारी है वही मौस्व विभाग के चेतरी पूरो अन्मान केंदर के परमुक उल्दीब सिर्वास्तों का कहना है कि 27 और 28 जनवरी को दिली में सीट लहर पड़ सकती है तो वही इस दोरान दिली में न्यूंतम तापमान में 3-4 डिग्री ये तापमान नीचे गिर सकता है तो वही दिली में अवावा अब खराब है और राजदानी में कई जगाए कोई काफी चिंता जनक है किवल बिली रही उतरभात के लगबग सभी राज़ों में कोहरा का यही आलम है कोहरे की बज़ी से दसेता कापी कम हो गई है कोहरे का सर ट्रेनों पर भी आपर देखने को मिल रहा है वही 15 ट्रेन अपने निदारिव समय से लेग चल रही है वही जमुकस्मीर, लदाग, खिलकित, वल्टिस्तान, मुजफराबाद और हिमाचल परदेश और आसपास के लागों में यहाँ पर बारिस और बरबारी क्या संका है तो वही गाटी में जमकर ठंड यहां पर पढ़ रही है वही मौस्मीर के मताबिक जमुकस्मीर के पुंच, राजूरी, और रामबन, डोडा, किस्तवाड और अनतनाग, कुलगा, बारामुला, कुपवाडा और वांधिपूरी और आसपास के लागों में हाँ पर हिम्स्क्रून की यहां पर चितावने जारी की गई है मौस्मीबाद ने इस समय में येलो लटियां पर जारी कर दिया है वही पहाड़े लाकों में जाने से लोगों को मनातिया है साथ इसावधानी बरतनी के फिल्बिया पर की गई है आपको बताती किस वक्त कस्मीर में चलाई बच्चा यानि बेबी गॉल्ड का फियर सुरू हो चुका है जिसमें ठंड थोड़ी कम हो जाती है लिखिना भी कस्मीर वासिव को ठंड से कुई रहातियां पर मिलती नहीं लिख रही है जबके इसकाई में ठंड के अनुसार उत्र भारत की कई राजों में अगले कुछ दिनों के दोरान मोसम सुस्क रहेगा उत्र भारत की कुछ राजों में हाड कपादरी वारी सर्दी का सितम चलेगा यानि उतरभारत के कई राजों को आने वाले दिनों में आपर पीशिन ठंड का सामना करना पड़ेगा वाई भरपिले हवा में पंजाब में अमरिचार जलंदर और पठानकूट और लुद्याना पट्याला और बारनार से लेकर राजस्तान की चुरू गंगानगर भरतपूर और अलवर और हरियाना के अंबाला कुरूचेतर और करनाल युमिनानगार और पानिपात सोनिपात और दिलियन स्यार मेरट और मुरदाबाद बेराइच और सारणपूर लिगूर्ट और लगनों बेराइच इससे परभावित होंगे राचस्तान के पदा सьहरों का नियुंतम ताफ्माट दस टिग्री से कम मौंट अबू में फिर पारा कोच चायए सुनिपल राचस्तान में सद्डी का दोर लगातार जारी है राचस्तान विकपार फिर सर्दी ने यापर जूर पकर लिया है परदेस के पंदरा से अधिक सहरों में नियुनतम तापमान 10 डिग्री से कम रिकॉर्ड किया गया है वही अधिकतम तापमान में भी गिराबर तरज की गई है परदेश में मौन्टाबू का नियुनतम तापमान एक बार फिर सुनिये पर पहुँच गया है वही भानचालकों को आने चाने में यहाँ पर ब्रेसानी का सामना करना पड़ रहा है वर राजदानी जेपुर आसपास के लाकों में भी सुबह यहाँ पर घना कोरा चाया रहा है ऐसा कुछी हाल विकनेर सेकाबटी और सरी गंगनेर भी देखने को मिल रहा है वही मौसम विभाग ने नौ जीलों में अगले तीन दिनों तक यहाँ पर सीट लहर और सोवार सुखो चार जीलों में घने कोरी की सभावना यहाँ पर जदाते हुए येलो लट यहाँ पर जारी कर दिया है वही मौसम विभाग के मताबि उतर भारत से एक पक्षीमी विक्सोब गुजरने से राजी में उतरी हवाओ का परभाव सुरू हो चुका है तरह कि बिकान गैर भुपगु चुरू भरतपूर और शिकर जुञुणू अलवर विलवाडा और हन्वांगर जिलों में कही कही सीड लह चलने की आशा बामना है वही आज गंगनगर हनुवानगड और विकाने जिलों के कई लाकों में गना कोरा भी चाया रहेगा इसलिए मोसम विबाद नहीं यहाँ पर यलो लट जारी कर दिया है मोसम विबाद का कहना है कि सर्धवाओ के कारण ठंड यहां बढ़ सकती है वही सीथ दिन की असलों को और पुसों को यह परभावित कर सकती है वही कोरे के कारण तैसे ताभी 500 बिटर से कम हो सकती है इसे वहान चलाने में लोगों को प्रिशा नहीं होगी वही मोसम विबाद के अनुसार आज परदेश के पंदरा से जदर सहरों में तापमाद 10 डिग्री से नीचे र हवाय लेगी वही बाड़े वारे इन हवाव से मेदान एलाकों में ठंड बढ़ेगी हलांकि दिन में मौसम साप रहने और गुफर निकलने से लोगों को राहत ब्लकी वर्वारत को दो दिन बाद निकली तो लोगों ने रात की सास लेग फुली दूब का अनन्द लेने के लोग अपने ख़रों से बाहर निकलाए वही चुटी का दिन होने के कारण पारकों और बाजारों में भी अच्छी कासी वियां पर प्रेट दिखाई दिया है दोग निकलने के कारण ठंड का भी हाँ पर लोगों को कम एसास हो रहा था अधिक्तम तापमान में एक डिग्री य दिख रहा है वही नियुंतम तापमान सामने के मुकाबले 2.3 डिग्री अधिक और 10.1 डिग्री कोडिया पर क्या गया है वही लकनों के निर्देशक मौसम विबाग के अंदर लकनों के निर्देशक जिपी गुपता ने बता है कि पिछले 2-3 दिनों से पूर्वी हवा चल ले लेगी इसे जो फेर बात होने वाली थंड यहांपर बाद चलने वाली थंडी हवा यहांपर पर राज़ानी समित अने सेहरों में यह पर गलन बढ़ेगी उन्होंने बताय है कि सुबह को रहेगा लेकिन दिन जड़ने के साथ-साथ मौसम यहांपर शाप हो जाए गया उबे के वक्त गनाकोरा यहां पर चाहिए रहा है पूरा यहां पर राजदानी का इलागा यहां पर गने को एकित्ज़बेट में हाला देसे कि शरूकों पर आज बिहार की अंदर अधिकतम तापमान में गयावरतार्च किता उसकती है वही मुस्टल विभाग के अंदर पटना ने कहा है कि आज कई लागों में तापमान में गया बढ़तार्च होगी वैराज दरिक पतना का तापमान पिश्य चोपिर गन्टों में चार डिगरी टक न पर तापमान 10.08 रहा है गया में तापमान अधिक्तम 19.09 और 9.04 तेगर पर दर्च किया गया है इसके रावा भगलपूर में अधिक्तम 17 और 11 तेगर यहां पर सबसे जदा असर यहां पर विजिबल्टी पर पढ़ रहा है गने कोरे की वज़े से दिन में भी वहानों को यापर लाइट चलागनी पढ़ रही है लाइट चलाकर ही वहान चल रहे हैं वही पटना एरपोर्ट पर गने कोरे के कारण दो ज़़े से जदा विमान यहां पर लेट हो चुके हैं वही कोरे और ठंड के करण लोग अलाव और हिटर का सारा यहां पर लोग बिहार के अंदर ले रहे हैं बात करें मद्यपरदेश के मौसब की तो मद्यपरदेश में आज फिर बढ़ेगी डिटुरेंट रात और दिन क तापमान में घी गिरावट उतर भारत में मौद्ध पक्षी विक्सोब का सर से इससे थन्द फिलाल गायब है लेकिन मौसब विजानी को कहना है कि आज से पक्षी में विक्सोब के उतर भारत से आगे बढ़ जाने की संबावना है इसके बाद हवा का रुक बदल कर उत्तर पचास मीटर रहे इसके इलाबा फुजारों में दोसों मिटर और कोगा में आपर दोसों मिटगए इसके इलाबा टीकमगर में दूसों मिटरह xuंगाबद में पांसों चित्रकोट में 충분 इलाद llah की गई है वानी वही सतना में यहां पर 2000 मिटर रिकॉर्ड यहां पर दस्यता की गई है मौसम विबाग के अंदर के वरिश मौसम विज्यानी पीके सहा ने कहा है कि वर्तमान में परक्सिमी विक्सुप जमुकस्मीर के उपर मौदूत है वो जिरे गिरे इस विजी से थोड़ा मौसम विबाग के वर्तमान में गिरावट का सिल्स्रा सुरू हो जाएगा वैसा कि मताबिक ताप्मान में गिरावट का सिल्सरा दो दिन तक जारी रह सकता है स्टोरान राजदारी बोपार्म का न्यूंतम तापमान डश्टिग्री सेलसे से भी डीचे जा सकता है। यहां पर अधिक्तम तापमान किरने से धंड यहां पर बढ़ने लगी है। अधिक्तम के मौसम की तो सुस्क बितेगा जनवरी का अकरी सब्ता मंगवास से तापमान में आएगी देजी। पक्सिम विक्सोब का हालिया सिस्टम बिना किसी गतिविती के बीच गया। वाई मौसम विग्यानिकों ने सरिवार और विवार को कुछ जगाव पर बुंदा बांदे की संभाव ना जाहिद की थी। लेकिन मौसम ने यहां पर नेरास किया है। वाई मौसम विवाग ने आगामी पांच दिनों में मौसम सुष्क रहने की उमीद जताई है। देरादुन के मुस्तम विज्यान के अंदर के रिडेर सक विक्रम सिंग ने बताया है कि उद्दम सिंग नगर जिले मैं कही कही आंसी ग्रूप से मध्यम को रचाने के लावा सेज कमाई उचेतर में यहां पर जनवरी का अकरी सब्ता सुष्क भी इतने वाला है वैरलवार को समाने से 4 दिग्री कम है वहीन उन्तम तामान 8 दिग्री शाईशेसर रहा है समानी की तो ना में यह तापमान 3 दिग्री यह दिखे वरिपरेटन इस्टेशन मुक्तेस्वर्त का तामान में भी यहां पर कमी आई है, यहां पर भी तामान 10 screens 12 of 9 दिग्रियां पर पहुच गया स्क्राइब कीजिए और साथ में घंटी कारी सांदवाईए